नमस्कार दोस्तों, buy sell signal software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज देखेंगे हमारे सॉफ्टवेयर में कैसी तरह काम करते हैं और कंफर्म ट्रेड किसे बोला जाता है और अनकंफर्म ट्रेड किसे बोला जाता है। सॉफ्टवेयर के अंदर ऐसा ग्रीन सिग्नल मिले तो उसको बाई सिग्नल बोला जाता है और ऐसा रेड सिग्नल मिले तब उसको सेल सिग्नल बोला जाता है। बहुत सारे सॉफ्टवेयर के अंदर आपको साइडवे के अंदर प्रॉब्लम मिल हो जाती है कि वो कौन सा सिग्नल के अंदर काम करना चाहिए और कौन से सिग्नल में ट्रेड नहीं करना चाहिए। तो यहाँ ग्रीन सिग्नल मिलने पर हम डायरेक्टली ट्रेड नहीं करेंगे, हमारा सॉफ्टवेयर गलत सिग्नल को ज़्यादा से ज़्यादा इग्नोर करने की कोशिश करेगा। यहाँ बाई सिग्नल मिला, बाई के बैक में देखिए एक ऊपर की साइड का ब्लू एरो लगा है, इसका मतलब ये हुआ कि बाई सिग्नल परफेक्ट है, कंफर्म है, आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं। वैसे ही तरह यहाँ सेल सिग्नल मिला तो ये सेल को भी वेरीफाई वेरीफाई करना पड़ेगा कि ये सही है या फिर गलत है। तो सेल के बैक में अगर डाउन साइड एरो मिलता है तो सेल सिग्नल में आपको ट्रेड करना चाहिए। अब ये मेन बात होता है कि इसमें एग्जिट कहाँ पर करें। सेल सिग्नल में देखिए यहाँ ऊपर की साइड का एरो आ गया तब आपका एग्जिट बन जाएगा, या फिर ये बाई सिग्नल मिला तब आपको एग्जिट करना है। कभी-कभी सॉफ्टवेयर के अंदर मार्केट के अंदर बहुत सारी मूवमेंट हो जाती है, दो दिन या तीन दिन मार्केट कंटिन्यू ऊपर रहता है और आप सॉफ्टवेयर के मुताबिक टारगेट अचीव कर पा कर आ, हो गया होता है, पर आपको ये नहीं पता चलता है कि कहाँ तक होल्ड करे। पर यहाँ देखिए सॉफ्टवेयर का रिव्यू कैसा रहता है कि यहाँ बाई सिग्नल मिला, बाई के बैक में ऊपर की साइड का एरो दिया, मतलब कि ये परफेक्ट है। यहाँ आगे जाकर उसने बोला कि ये और ऊपर जाएगा, आप कंटिन्यू होल्ड रखिए। अगेन उसने बोला कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। यहाँ भी आपको बोला कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। आज मार्केट ओपन हुआ, फिर से आपको बोला कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। मतलब कि आप दूसरे दिन भी कंटिन्यू होल्ड, आप पोजीशन खत्म कर दी है तो दूसरे दिन भी आप पोजीशन ले पाएंगे। और आप अगर पोजिशनली ट्रेडर है तो आपको कंटिन्यू बोलता रहेगा कि होल्ड रखिए, होल्ड रखिए, होल्ड रखिए। तो ये मेन जो रैली का बेनिफिट है वो आपको मिल जाता है। एक और रैली आपको दिखाता हूँ, जैसे कि टीसीएस। तो टीसीएस में देखिए यहाँ बाई सिग्नल मिला, बाई के बैक में एक ऊपर की साइड का एरो मिला था, मतलब कि ये कंफर्म ट्रेड था। यहाँ आपको बोला गया कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। यहाँ भी बोला गया और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। यहाँ अगले दिन आपको फिर से बोला गया कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। यहाँ भी आपको बोला गया और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। यहाँ आपको बोल दिया एग्जिट कर लीजिए। तो एग्जिट होने के बाद हमारी पोजीशन खत्म। तो जब रैली लग, निकलती है लंबी, तब वो रैली का पूरा का पूरा बेनिफिट देने की कोशिश सॉफ्टवेयर करता है। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता है कि सॉफ्टवेयर में कैसे काम करें तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा दूसरा वेरिफिकेशन भी है, वो सीट नंबर टू में है। वो ऑलरेडी आपको मैं बार-बार बता चुका हूँ कि बाई सिग्नल मिले तब हमें यहाँ चेक करना होता है कि ये ट्रेड लाइन से मार्केट ऊपर है या फिर नीचे है। तो ट्रेड लाइन से ऊपर क्रॉस आउट हो चुका था, साथ में सभी ग्रीन में है और यहाँ नीचे की पट्टी भी ग्रीन में है, मतलब कि ये डबल वेरीफाइड ट्रेड बोला जाता है। तो आपको फिर भी समझ में नहीं आता है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इस चैनल पर फ्री में कुछ ना कुछ लाइव करते हैं और कुछ प्रॉफिट करवाने की कोशिश आपको करते रहते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।